तो आज हम haloalkane के वर्गीकरण में जानेंगे। तो इसका वर्गीकरण दो भागों में किया गया है। सबसे पहला होता है हैलोजन परमाणुओं की संख्या के आधार पर, ठीक है ना। तो आर एक्स में एक्स की संख्या के आधार पर तो पहला आएगा मोनो haloalkane, दूसरा डाई haloalkane और तीसरा पॉली haloalkane. वे क्या होते क्या है कि वे haloalkane जिनमें हैलोजन परमाणु की संख्या एक होगी तो वो मोनो haloalkane, ये इसके एग्जाम्पल होंगे। अगर डाई haloalkane कब होगा? जब हैलोजन परमाणुओं की संख्या दो होंगी। और पॉली haloalkane क्या होगा? जब हैलोजन परमाणुओं की संख्या तीन या तीन से अधिक होती है, ठीक है ना। और यही आता है इसमें क्लोरोफार्म, आइडोफार्म और हैलोफार्म वगैरह, ठीक है। सेकंड क्या होता है इसका? तो सेकंड है सी एक्स बंध की प्रकृति के आधार पर, यानी कि एक्स से जुड़े कार्बन परमाणुओं की संख्या। तो इस आधार पर भी हैलोजन तीन प्रकार के होते हैं। अगर अगर X जिस कार्बन परमाणु के साथ जुड़ा है उससे कोई R नहीं जुड़ा है या एक R जुड़ा उसे कहते हैं प्राथमिक आर एक्स haloalkane. अगर X जिस कार्बन परमाणु के साथ जुड़ा है उसके साथ दो R जुड़े हुए हैं, यानी दो एल्किल समूह है, तो वो कहलाता है टू डिग्री haloalkane, यानी द्वितीयक आर एक्स haloalkane. और अगर X जिस कार्बन परमाणु के साथ जुड़ा है उसके साथ तीन आर जुड़े हुए हैं तो उसे कहते हैं थ्री डिग्री haloalkane, ठीक है। और इसमें एक नोट में लिखा है कि अगर सिंगल बॉन्ड आ रहा है कार्बन कार्बन के बीच sp3 संकरण, डबल बॉन्ड आता है तो sp2 संकरण और ट्रिपल बॉन्ड आने पर sp3 संकरण होता है। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा।